हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल KEYOF SUCCESS में। दोस्तों, आज जो 17 फरवरी मैट्रिक का एग्जाम हुआ था मैथ का, उसका हम क्वेश्चन का analysis करवाने वाले हैं, objective question का, ठीक है। तो हम बारी बारी से क्वेश्चन को मिलवाएंगे और ये सेट है एफ, ठीक है। हम जो क्वेश्चन जो मिलवा रहे हैं वो है एफ सेट है, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पे सेट का नाम क्या है, यहाँ पे एफ है। तो आप अपने हिसाब से आपका सेट अगर अलग होगा तो क्वेश्चन तो एक ही होगा, नंबरिंग सिर्फ अलग-अलग होगा। तो आप लोग वीडियो को रोक के और अपने क्वेश्चन को ढूंढ के वहाँ से आप लोग मिला सकते हैं कि आपका objective कितना सही है, ठीक है। तो ये बिल्कुल, अम, हम बता रहे हैं, जो भी क्वेश्चन आया है वो सारा का सारा क्वेश्चन मेरे पास आ गया है और हम आप लोग को बारी बारी से यहाँ पे मिलवाने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन को एक एक करके आप लोग मिलाइएगा और, अ, कितना आपका सही हुआ है और आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, आप अपने इस कमेंट बॉक्स में, अ, के ज़रिए आप हमें बता सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि पहला नंबर क्वेश्चन में ही आया, यदि किसी वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल का परिमाण समान हो तो वृत्त का जो व्यास होगा वो क्या होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा इसका आंसर बी, ठीक है। जिनका भी जो भी स्टूडेंट बी मारे हैं, ऑप्शन नंबर बी यानी कि दो इकाई, उसका बिल्कुल ही एक करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिएगा कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का आयतन होगा, जिससे गोले का आयतन, ठीक है ना, जिसका जिस गोले का त्रिज्या जो है आर कितना है, तीन सेंटीमीटर है, उसका जो है वॉल्यूम कितना होगा यानी कि आयतन कितना होगा। तो इसका हम सॉल्यूशन किए हैं तो इसका आया है छत्तीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी लगाए हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा छत्तीस पाई सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कि यदि एक वृत्त की परिधि दस पाई सेंटीमीटर है, ठीक है, यदि एक वृत्त की परिधि क्या है, दस पाई सेंटीमीटर है, परिधि यानी कि टू पाई are दे दिया है, ठीक है, टू पाई are दे दिया है। अगर इसका कितना है, टू पाई आर दस पाई सेंटीमीटर है, ठीक है, दस पाई, पाई से पाई कट जाएगा यानी कि टू are बराबर कितना बचेगा। यहाँ पे हम हल करके बता सकते थे लेकिन हम इतना समय है नहीं, आप लोग जल्दी जल्दी से मिलाइए। हम यहाँ पे हल करके सीधा हम डायरेक्ट आप लोग को यहाँ पे हम ऑप्शन बताने वाले हैं कि ऑप्शन में क्या होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन था तीसरा कि यदि एक वृत्त की परिधि दस पाई सेंटीमीटर है तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जिनका भी ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी पच्चीस से पाई सेंटीमीटर स्क्वायर लगाए हैं बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार में है कि एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई तथा ऊंचाई आठ सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर हो तो इसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी। विकर्ण की लंबाई पूछा है यानी कि डी बराबर पूछा है, तो इसका फार्मूला आप लोग को पता होगा, अगर नहीं पता होगा तो जान लीजिए आज के बाद से। L square plus B square plus क्या होता है, एच स्क्वायर होता है, ठीक है। तो अगर इस पे फार्मूले पे आप लोग इसको पुट कीजिएगा तो इसका टोटल जो वैल्यू निकल कर आएगा वो आपका आ जाएगा दस रूट पाँच सेंटीमीटर। तो जो भी स्टूडेंट ये बी लगाए हैं उसका जवाब बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, दस रूट फाइव सेंटीमीटर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव में है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होगा, ठीक है, जिसका जिस वृत्त की अर्धवृत्त की जो त्रिज्या है वो चार सेंटीमीटर है, उसका क्षेत्रफल जो है वो क्या होगा। तो फाइव का ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर निकल कर आ रहा है, एक सौ छिहत्तर बटे सात सेंटीमीटर स्क्वायर। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर डी पे लगाए हैं वो बिल्कुल ही बहुत लाजवाब क्वेश्चन था, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था। ये डायरेक्ट अगर जिसको फार्मूला याद होगा उसी से ये बन पाएगा, अन्यथा किसी से नहीं बनने वाला है बिना फार्मूला का। तो चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कि निम्न में से कौन सी एक घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। ठीक है, निम्न में से कौन सी एक घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। तो सिक्स का ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट डी लगाए हैं उनका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। प्रायिकता का न्यूनतम मान जो होता है वो कितना होता है, मिनिमम वैल्यू ऑफ प्रोबेबिलिटी। ठीक है ना, मिनिमम वैल्यू ऑफ प्रोबेबिलिटी कितना होता है, तो जीरो होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर ए पर टिक लगाए हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। और चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ में देखिएगा कि एक पासे को फेंका गया, ठीक है, एक पासे को फेंका गया, एक विषम संख्या आने की प्रायिकता होगी। जब एक पासे को फेंका गया तो एक विषम संख्या आने की जो प्रायिकता होगी वो क्या होगी, तो एक बटा तीन होगा। इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर डी पे टिक लगाए हैं उनका बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में है कि यदि एक मैच जीतने की प्रायिकता जीरो दशमलव सात है तो इसे हारने की प्रायिकता क्या होगी। हारने की प्रायिकता जो होगी वो क्या होगी, तो तीन बटा दस होगी। ठीक है, तीन बटा दस होगी। इसका मतलब यह है कि नाइन का ऑप्शन नंबर जिनका सी लगाए हैं उनका बिल्कुल ही ये करेक्ट जवाब है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर देख में दस में नंबर में देखिएगा कि अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक ताश की गड्डी में से एक पत्ता जो है यादृच्छिक निकाला जाता है तो इसके काले रंग का बादशाह होने की प्रायिकता। ठीक है, कुल टोटल कितना पत्ता है, बावन पत्ता है। और काले रंग का जो बादशाह होता है वो काले रंग का बादशाह की बात बोल रहा है, तो इसका ऑप्शन नंबर पहले देख लीजिएगा। ऑप्शन में तीन बटे छब्बीस और क्या है ऑप्शन नंबर बी में दो बटे तेरह और ऑप्शन नंबर सी में एक बटे छब्बीस और तीन बटे तेरह। तो ये जो काले रंग का जो बादशाह होता है दो गो बादशाह होता है, तो इसको अगर काटेंगे तो कितने बार में कटेगा, एक बटे छब्बीस। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर सी पे टिक लगाए हैं एक बटे छब्बीस पे, उनका बिल्कुल ही सही जवाब है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखिएगा, और हर एक क्वेश्चन को आप अपने हिसाब से मिलाते जाइएगा। सेट हम बता दिए ये एफ का सेट है, ठीक है ना। अगर आपके पास कोई और सेट है तो आप क्वेश्चन ढूंढ के, वीडियो को रोक के क्वेश्चन ढूंढिए और उसे खोजिए कि आपका क्वेश्चन कहाँ पे है और इसके बाद में मिलाइए। मिलाने के बाद आपका कितना सही हुआ है हमको बताइए कमेंट बॉक्स में, और आप किस जिला से हैं अपना नाम भी बताइए, ठीक है। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ कि के के किस मान के लिए समीकरण एक्स प्लस टू वाई बराबर तीन तथा थ्री एक्स प्लस के वाई बराबर नाइन संपाती रेखाओं को प्रदर्शित करती है। तो ग्यारह का आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी यानी कि सिक्स जो है आपका बिल्कुल ही सही जवाब है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिएगा कि है यदि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू तो समीकरण निकाय जो होगा A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो तथा A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो का जो है वो हल क्या होगा। तो ये जीरो का जो हल होगा वो होगा अनगिनत हल होगा, ठीक है। इसका जो हल होने वाला है वो क्या होगा, अनगिनत होगा, अनडिफाइंड जिसको बोल सकते हैं, जिसको हम गिन नहीं सकते हैं, ठीक है। तो बारह का जिनका भी ऑप्शन नंबर सी लगाए हैं उनका ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह में देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण है। जो चार ऑप्शन दिया गया है उसमें से ढूंढना है कि द्विघात समीकरण जो है वो कौन है। तो तेरह का ऑप्शन नंबर सी जो है two x square minus two x plus one बराबर टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस टू जो है ये आपका द्विघात समीकरण है, इसलिए आपका तेरह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर सी पर टिक लगाए हैं उनका बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा ये। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण नहीं है? इसके जस्ट ऊपर वाला में क्वेश्चन था कि द्विघात समीकरण है और इसमें द्विघात समीकरण नहीं है। तो आप लोग समझ जाते होंगे कि इसमें द्विघात समीकरण नहीं है, क्यों नहीं है? तो इसमें एक्स के पावर क्यू है। डी नंबर ऑप्शन में देखिए कि सोलह एक्स के पावर कितना है, क्यूब है, इसलिए जो होगा ये द्विघात समीकरण नहीं है। लेकिन ये आपका सही आंसर यही होगा चौदह का ऑप्शन नंबर डी। तो जो भी बच्चे चौदह का डी लगाए हैं उनका बिल्कुल ही ये सही जवाब है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में देखिएगा कि यदि द्विघात समीकरण two x square minus p x plus p बराबर जीरो का जो मूल समान हो तो पी का मान कितना होगा? पी का मान जो जो होगा वो कितना होगा? तो इसको जब हल कीजिएगा तो इसका जो पी का मान होगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि जीरो और आठ दोनों इसका पी का मान होगा, जीरो और आठ। तो जो भी स्टूडेंट पंद्रह का सी ऑप्शन पे टिक लगाए हैं उनका बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। क्वेश्चन नंबर सोलह में देखिएगा कि यदि समीकरण x square minus k x plus चार बराबर जीरो का कोई मूल वास्तविक नहीं हो तो के का मान होगा। जो के का मान इसमें पूछा है कि के का मान जो होगा वो क्या होगा, तो सोलह का ऑप्शन नंबर बी यानी कि के जो होगा वो चार से बड़ा होगा, ठीक है, यानी कि के क्या होगा, चार से बड़ा होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका सोलह का बी, जो भी बच्चे टिक लगाए हैं बी ऑप्शन पे उनका बिल्कुल ये सही जवाब होगा। सोलह का बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। <clears throat> चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह में देखिएगा कि यदि अल्फा तथा बीटा जो है द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस तीन रूट तीन एक्स माइनस बारह बराबर जीरो के मूल हो तो alpha plus beta minus root तीन बराबर क्या होगा। ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको सोल्व करने में समय लग सकता है, लेकिन हम यहाँ पे सोल्व करके पहले ही हम यहाँ पे टिक लगा चुके हैं कि सत्रह का ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो बिल्कुल सही आंसर होगा। और सी का ऑप्शन नंबर देखिए क्या है, ऑप्शन नंबर सी में दो रूट तीन है, ठीक है। तो सत्रह का जिनका भी दो रूट तीन है ऑप्शन नंबर सी पे जो टिक लगाए हैं उनका बिल्कुल ये सही जवाब हो जाएगा, सत्रह का ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। समानांतर श्रेणी तीन सात ग्यारह का चौदहवां पद जो है वो क्या होगा, तो अठारह के जिनका भी जिससे हम क्वेश्चन लिए हैं वो बी लगाए हैं तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, इनका भी ये सही है। तो पचपन आपका चौदहवां पद सही हो जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट अठारह का बी ऑप्शन पे टिक लगाए हैं उनका ये बिल्कुल ही सही जवाब है।
चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा समानांतर श्रेणी में है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है समानांतर श्रेणी में है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल समानांतर श्रेणी में है। देख लीजिए, माइनस आठ, माइनस छः, माइनस चार और माइनस दो। यहाँ पे जो डिफरेंस है वो कितना का डिफरेंस है सब में? सब में दो का डिफरेंस है, लेकिन इस समय देख लीजिएगा ये सब जो है वो अलग अलग डिफरेंस को शो कर रहा है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी उन्नीस नंबर तक हम बता दिए हैं, और भी क्वेश्चन का हम हल कर रहे हैं, सॉल्यूशन कर रहे हैं। इसके बाद हम सेकंड वाला पार्ट में जस्ट अभी आधा घंटा के बाद हम फिर से बताने वाले हैं, बीस नंबर क्वेश्चन से लेकर आपकी सौ नंबर तक बताएंगे। अभी इतना ही हल हो चुका था तो हम इतना ही का वीडियो बना दिए, क्योंकि कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा था कि सर बताइए, सर बताइए। तो जो भी मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो भी बच्चे क्लास टेंथ का एग्जाम देकर आ गए घर पर, उनके पास ये वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी अपना मिला ले कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।